हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपसे calories एंड nutrition के बारे में बात करूँगी कि किन चीज़ों से हमें calories मिलती है और किन चीज़ों से हमें calories और nutrition दोनों ही मिलते हैं। जैसा कि आपके सामने है ना स्क्रीन है, स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं दो पिक्चर हैं। एक साइड आप देख सकते हैं कि बहुत सारी calories जिस जिन फूड्स में होती हैं वो हैं लाइक केक, ब्रेड है ना, जूसेस, फास्ट फूड, हमारे बहुत तरह के फास्ट फूड, पकोड़े, बहुत कुछ होता है। ये जो प्लेट्स हैं इसमें बहुत सारी calories हैं। दूसरी साइड जो प्लेट्स हैं उसमें आप देख रहे होंगे ग्रीन वेजिटेबल्स, फ्रूट, सब्जियां, है ना, बहुत सारी दालें, बीन्स, ड्राई फ्रूट्स, बहुत सारी डाइट है। इस तरह से आपके सामने दो प्लेट्स हैं, आप खुद देखिए कौन सी प्लेट आपके लिए हेल्दी है। डेफिनेटली जो सेकंड प्लेट है, है ना, स्क्रीन पर दिख रही है, जिसमें फ्रूट, वेजिटेबल्स, वो हमारे लिए हेल्दी है, और जो फर्स्ट प्लेट है वो हम सबके लिए हेल्दी नहीं है। लेकिन आज हम जानते हैं कि हम कैसी डाइट ले रहे हैं। ये ब्रेड, पेस्ट्री, केक, ये सब कुछ हमारी डाइट में आम हो गया है और यही कारण है कि इन चीज़ों से हमें ज़्यादा calories मिल रही है, ज़्यादा शुगर मिल रही है, जो हमें पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो भी हमें होती हैं वो बहुत हद तक यही चीज़ें रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर हम सेकंड ऑप्शन अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं जिसमें बहुत सारी अरे nutrition है, calories वहाँ पर भी मिलेगी लेकिन वहाँ पर nutrition है, यानी एक प्लेट में हम कह सकते हैं जस्ट calories हैं, दूसरी प्लेट में हमारे पास calories के साथ साथ nutrition है। आइए हम आगे इन दोनों के बारे में डिफरेंस देखेंगे कि हमें दोनों प्लेट्स में से क्या-क्या बेनिफिट मिलता है। एक साइड हमारी calories फूड है, उसमें क्या है, वो अगर हम अपनी डाइट में ऐड करते हैं calories वाला फूड, ये फास्ट फूड है जो, उसमें बहुत हाई calories होते हैं और बहुत ही लो असेंशियल nutrition होते हैं, है ना। और उसके साथ साथ वो हमें एकदम से एनर्जी देते हैं, है ना। एनर्जी देने के साथ साथ उसमें जो असेंशियल nutrition है बिल्कुल ही कम मात्रा में होता है। और एक तरह से हम कह सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड होता है, बहुत प्रोसेस्ड फूड है, इसमें बहुत हाई फैट होता है और शुगर होती है। ये bad for health and may result in weight gain, मतलब ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं और इसके इसका क्या रिजल्ट आता है कि ये हमारा इससे वेट गेन होता है, है ना। तो ये जो डाइट है इसमें बहुत ही हाई calories हैं, इन डिज़र्ट्स में बहुत high calories, desserts, processed foods, fat, fast foods, ये सब कुछ ये जो हाई calories हैं इनमें से हमें मिलता है। सेकंड प्लेट के बारे में हम बात करेंगे। जो हमारी सेकंड फूड है, प्लेट है, वो है nutrition प्लेट हमारी, है ना, जिसमें फूड है।
उसमें क्या है, लो calories है और हाई जो असेंशियल nutrition है, उसमें लो calories हैं, हाई असेंशियल nutrition है। उसके साथ साथ उसमें एनर्जी भी स्टेबल है जितनी हमें चाहिए, उसके साथ साथ nutrition भी है। और ये ज़्यादा अनप्रोसेस्ड फूड है, पका हुआ नहीं है, जो हमारी गट हेल्थ के लिए, हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छी है। इसमें कौन-कौन से आते हैं, बहुत सारे जो बहुत सारी वेजिटेबल्स, बहुत सारी दाल, दालें, फ्रूट्स, जो मतलब हम अनप्रोसेस्ड फूड हैं जो डेली हम हमारी डाइट में ले सकते हैं। आइए हम नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे कि इनमें मैं आपको डिफरेंस दिखाऊंगी, calories का कैसे डिफरेंस हम देख सकते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर दो पिक्चर हैं, उसमें क्या है आप देखिए, एक साइड दो, दो कप हैं, उसमें पाइनएप्पल है और बेरीज हैं, है ना, ब्लू बेरीज हैं। वो अगर हम इतना फूड लेते हैं, इनमें डेढ़ सौ calories हैं। अगर हम ये खाते हैं एक दिन में, है ना, हमें इतने फूड से डेढ़ सौ calories मिल जाएंगी और हमारा पेट भी फुल हो जाएगा। लेकिन साइड में देखिए सेकंड नंबर पर दो छोटी-छोटी चॉकलेट्स हैं, उसमें भी डेढ़ सौ calories हैं। आप यहाँ पर देखिए कि जो हम ये साइड में जो चॉकलेट हैं, अगर ये छोटे-छोटे दो पीस खा लें, उसमें से भी हमें डेढ़ सौ calories मिल रही हैं। वहाँ पर जो, जो फ्रूट है वहाँ से भी हमें डेढ़ सौ calories मिल रही है। लेकिन जो हम फ्रूट खाएंगे वहाँ से हमारा पेट फुल हो सक हो जाएगा, लेकिन ये जो चॉकलेट है वहाँ से हमारा पेट फुल नहीं होगा। आप देख सकते हैं कि जो ये न्यूट वहाँ से हमें nutrition भी मिलेगा, साथ calories मिलेगी। यहाँ पर हमें nutrition नहीं मिलेगा, सिर्फ calories मिलेगी। इस तरह से हम कह सकते हैं जो calories है, एक और एग्जांपल मैं आपको बताऊंगी। जैसे हम दो बॉक्स ले सकते हैं, पाँच पाँच किलो के बॉक्स, मतलब उसमें है, एक बॉक्स है उसमें पाँच किलो का हम कह सकते हैं लोहा डाला हुआ है, दूसरा बॉक्स है उसमें पाँच किलो का, है ना, बॉक्स है पाँच किलो का, तो उसमें फैदर डाली हुई है। आप देखिए वेट दोनों का बराबर ही है, लेकिन जो लोहा है वो बहुत हाई वेट होगा और जो फैदर है उसका बहुत लाइट वेट होगा। इसी तरह से calories है, अगर हम मीठे डिजर्ट्स खाते हैं उसमें calories बहुत ज़्यादा है, वो हमारे पेट के लिए, हमारी स्टमक के लिए, हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए बिल्कुल भी आ, सही नहीं है। लेकिन अगर हम जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स को हमारी डाइट में ऐड करते हैं वो हमारे पेट के लिए, स्टमक के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत ही बेस्ट है। अब हम बात करेंगे रूल्स ऑफ प्रिपेयर वेजिटेबल्स कि जो भी हम खाना हमारे घर में लाते हैं, पकाते हैं, सर्व करते हैं, उनका राइट मेथड होना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे बाइंग की, हम जब खरीदते हैं, जब हम हमारे घर के लिए फ्रूट या वेजिटेबल्स परचेज करते हैं, सबसे पहले आप दो तीन बातों का जरूर ध्यान रखिए। जो भी आप फ्रूट और वेजिटेबल्स परचेज कर रहे हैं वो हम हमेशा सीजनल होने चाहिए।
जिस जिस फ्रूट और वेजिटेबल का सीज़न है वो ही आप यूज़ की, कीजिए। सेकंड नंबर पर वो अफोर्डेबल होना चाहिए, यानी आपकी पॉकेट फ्रैंकली होने चाहिए, आपकी पॉकेट अलाउ करें, क्योंकि ये हम ऐसे नहीं है कि एक दिन हम मोटिवेट होकर आज अच्छा फूड खा रहे हैं, नेक्स्ट डे हम लग रहा है डेली डेली ये रूटीन में फॉलो करना मुश्किल है। इसलिए सीजनल फ्रूट और वेजिटेबल्स यूज़ कीजिए और जो आपकी पॉकेट अफोर्ड करती है वही आप लेके आइए ताकि वो आप रूटीन में फॉलो कर सकें। ठीक है, इस टाइम इस तरह से जब हम परचेज करते हैं इन चीज़ों का ध्यान रखें। सेकंड नंबर प्रिपेयरिंग, जब हम खाना बनाते हैं उस टाइम, यानी जब काटते हैं प्रिपेयरिंग करते हैं उस टाइम क्या है कि बहुत सारे जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स होते हैं उनको जैसे हमने वॉश करना है, ज़्यादातर हम देखते हैं कि कई बार हम सब्जियों को काटने के बाद वॉश करते हैं, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। सब्जियों को काटने से पहले वॉश करें, काटने के बाद ना वॉश करें। ठीक है, फर्स्ट नंबर पर सब्जियों को पहले ही वॉश कर लें, देन कटिंग के बाद हम सब्जी सीधा बना लें। कई बार किया कि बहुत टाइम पहले कटिंग करके रख लेते हैं, है ना, फिर वो ब्लैक हो जाती है, उन्हें हम वॉश करते हैं। इस, इस तरह से जिस टाइम हमने खाना बनाना है उसी टाइम ही हम चॉपिंग करें। सेकंड नंबर पर कई बार जो दालें हैं उनको बहुत ज़्यादा हम रगड़ रगड़ कर वॉश करते हैं, बहुत अच्छी तरीके मतलब टाइम लगा देते हैं, उनसे उनका काफ़ी ज़्यादा nutrition है जो लॉस हो जाता है। इसलिए आप थोड़ा टाइम डिप करके रख दे दालों को कुछ टाइम पहले, तो उन्हें बाद में अच्छी तरह से एक या दो बार दो बार वॉश कर ले, उसमें से सारा वो अच्छी तरह से क्लीन हो जाएंगे। इस तरह से जो हमने प्रिपेयरिंग करनी है वो बहुत ही ध्यान से, मतलब कॉन्शियसली, ताकि उसमें जो भी nutrition वैल्यू है वो रह सके। थर्ड नंबर बात आ गई हमारी कुकिंग की। जो भी हम खाना बना रहे हैं, जो हमारा कुकिंग का प्रोसेस है वो हम सबको पता है कि आज कैसा है। देखिए जो हम कुकिंग कर रहे हैं, सबसे पहले क्या है कि जो सब्जियों में हमने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पानी नहीं यूज़ करना, क्योंकि सब्जियों में अपना मॉइस्चराइज़र होता है, वो खुद पानी है ना, अपनी जो मॉइस्चराइज़र से खुद बन जाती हैं सब्जियाँ, इसलिए सब्जियों में पानी बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ करना है, तो वो खुद ही मतलब अपने मॉइस्चर से ही रेडी हो जाएंगी। सेकंड नंबर पर क्या है कि जब हम कोई भी खाना बना उसे फ्राई ज़्यादा ना करें। क्या है, जैसे हमने दाल बनाई उसे हम बहुत ज़्यादा घी या तेल में जब हैवी तड़के लगा देते हैं, वो जो गुड nutrition है वो बैड फैट बन जाता है। इसलिए कम यूज़ करें घी या बटर, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ करें, ताकि जो दालों में जो भी nutrition है वो हमें एज it is as मिल सके। उसके बाद सब्जियों को स्टीम करके ज़्यादा, जैसे बहुत सारे है, जैसे हम कह सकते हैं हमारे जो बहुत सारी ऐसी वेजिटेबल्स हैं जिन्हें हम स्टीम करके मतलब यूज़ करें, उनका बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि जो स्टीम्ड वेजिटेबल्स होती हैं, दालें होती हैं, है ना, जो भी हम कह यूज़ कर सकते हैं वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट है। एंड में सर्विंग, जब हम सर्व करते हैं खाना उसी टाइम ही सर्व करें, बिकॉज़ अगर बार बार ठंडा हो रहा है उसे गर्म कर रहे हैं तो जो खाने में nutrition वैल्यू भी बहुत ही कम रह जाती है।
अब हम बात करेंगे role of spices and condiments. बहुत सारे ऐसे स्पाइसेस मसाले हैं, है ना, जो हम हमारी सब्जियों में ऐड करें जो हमारे लिए अच्छे हैं, है ना, जो हमारी हेल्थ के लिए, हमारी अरे डाइजेशन सिस्टम के लिए, फूड के लिए काफ़ी अच्छे हैं। उसे हम यूज़ बहुत कम क्वांटिटी में करते हैं लेकिन हमारी हेल्थ के लिए अच्छे हैं। जैसे टर्मरिक यानी हल्दी, लहसुन, अदरक, दालचीनी, जीरा, ये सारे जो स्पाइसेस हैं ना, ये बहुत ही अच्छे हैं हमारी हेल्थ के लिए। इन्हें हम हमारी सब्जियों में ज़रूर यूज़ करें क्योंकि ये हमारे, है ना, ये जो सारे आ, आ, हम कह सकते हैं एक तरह से ये सारे मसाले हमारे गट के लिए भी काफ़ी बेनिफिट हैं। इस तरह से आज का जो मेरा वीडियो है वो nutrition के बारे बारे में था कि हम ऐसी डाइट लें जिसमें हमें calories भी मिले साथ nutrition भी मिले। Because अगर हम जस्ट calories अपनी डाइट में ऐड कर रहे हैं, न्यूट्रीज nutrition नहीं ऐड कर रहे, वो हमारा वेट गेन का कारण बने बनेगा, हमारा पेट अपसेट होगा, हमारे स्टमक में प्रॉब्लम होगी, डाइजेशन सिस्टम। Because अगर हमारा जो स्टमक है, हमारा पेट का डाइजेशन सिस्टम का डायरेक्ट कनेक्शन हमारे ब्रेन से है। अगर हमारी जो बॉडी हेल्दी है, हमारा ब्रेन हेल्दी रहेगा, है ना, अगर हमारा बॉडी, हमारा जो स्टमक हेल्दी है, हमारी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग रहेगा, इसका मतलब हम कह सकते हैं हमारा जो गट हेल्थ का सारा सिस्टम हमारी पूरी लाइफ पर इम्पैक्ट करता है। Because अगर हमारा डाइजेशन सिस्टम अच्छा है तो हमारी हेल्थ बिल्कुल अच्छी रहेगी। Thank you.